Welcome to Shreeji food. मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम उपवास के लिए फराली makhana chaat किस तरह से बनाना है वो देखेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले कोई फ्राई पैन या कढ़ाई ले ले और उसमें एक कटोरी मखाना डाले। ये आपको किसी भी किराना स्टोर पर या मॉल में आसानी से मिल जाएगा। और इसे हमें धीमी आंच पर अच्छी तरह से भून लेना है। मखाना को भून के अच्छा क्रिस्पी कर लेना है। आप चाहे तो इसे माइक्रोवेव में भी रोस्ट कर सकते हैं। मखाना इस तरह से क्रिस्पी हो तब तक इसे भूनना है। गैस बंद कर दे और इसे थोड़ा ठंडा होने दे। फिर मखाना को एक बॉल में निकाल ले। अब इसमें एक मीडियम साइज़ का उबला हुआ आलू छील के चॉप करके डाले। फिर इसी के साथ टमाटर, ककड़ी और थोड़ी हरी मिर्च डालेंगे। जो भी चीज़ आप उपवास में नहीं खाते वो स्किप कर सकते हैं। फिर इसमें दो चम्मच भुनी हुई मूंगफली डालें। इसी के साथ थोड़ा लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा घर का बनाया हुआ चाट मसाला डालें। फिर स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। इसी के साथ एक बड़ा चम्मच या आप जैसा तीखा खाते हैं उस हिसाब से धनिया हरी मिर्ची की चटनी डालें और दो से तीन चम्मच जितना मीठा दही डालेंगे। फिर दो से तीन चम्मच जितनी खजूर इमली की चटनी डालेंगे। फिर इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अगर आप रूटीन के दिनों में यानी कि बिना उपवास के ये चाट बनाना चाहते हैं तो इसमें बेसन की सेव, मसाला सिंग, मसाला बूंदी वो सारी चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब ये हमारी एकदम टेस्टी और यम्मी farali chaat बनकर रेडी हो गई है। तो आप भी इस तरह से ये farali chaat बनाकर ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।